ऊ लाला, फाइनली दोस्तों जैक स्नाइडर भाई साहब वाली JusticeLeague देख ली है और बस दिल से एक ही बात निकल रही है, मजा आ गया यार। दोस्तों ये वाली JusticeLeague 4 घंटे की एक रोलर कोस्टर राइड है जिस पर एक बार सवार हुए तो बस ये राइड एंड पर जाकर ही रुकती है। दोस्तों मैं हूं विवेक और आप देख रहे हैं जैक स्नाइडर के JusticeLeague का FILMI JUNCTION Review। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक करने की और शेयर करने की और चैनल को सब्सक्राइब करने की। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी की, जो कि 2017 में आई JusticeLeague से बिल्कुल भी अलग नहीं है। आइए मैं भी क्या बकैती कर रहा हूँ, असली JusticeLeague तो ये वाली है, वो तो नकली थी। चलो कोई नहीं, कहानी पर आते हैं। Superman मर चुका है और उसके मरने की चीख सारे ब्रह्मांड में गूंज रही है, जिसकी वजह से डार्क साइड को अर्थ पर अपनी बादशाहत कायम करने का मौका मिलता है। पर उससे पहले उसको मदर बॉक्सेस को सर्च करना है, क्योंकि मदर बॉक्सेस की हेल्प की वजह से ही अर्थ पर वो एंटी लाइफ इक्वेशन की खोज कर सकता है और अर्थ पर अपनी बादशाहत को कायम कर सकता है। और इस काम को करने के लिए डार्क साइड अपने एक सिपहसालार स्टेपन वुल्फ को इसकी जिम्मेदारी देता है। पर स्टेपन वुल्फ के आड़े आ जाते हैं अर्थ पर रह रहे सुपर हीरोज, जिन्हें एक साथ लाने का काम करते हैं ब्रूस वेन मतलब Batman. अब आगे क्या होता है इसके लिए आपको जैक स्नाइडर की JusticeLeague को देखना होगा। कहानी बिल्कुल वैसी ही है जैसी हमें 2017 में दिखाई गई थी, पर उस वाली फिल्म में दिक्कत ये थी कि उसको जैक स्नाइडर ने कंप्लीट ना करके जोस व्हीडन ने कंप्लीट किया था, जिसकी वजह से हमें जैक स्नाइडर वाला वर्जन देखने नहीं मिला था। और साथ ही वार्नर्स ब्रदर ने स्नाइडर वाली फिल्म को एकदम ही बकवास करार दे दिया था। पर जैक स्नाइडर ने एक इंटरव्यू में अपना विजन रखा और फैंस ने उनके लिए एक कैंपेन चलाया, जिसका नतीजा आज हमारे सामने है। और पहली वाली JusticeLeague के मुकाबले ये वाली JusticeLeague बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कहानी सेम है तो डिफरेंट क्या है। चलो मैं बताता हूँ। इस बार फिल्म की सबसे खास बात इसकी डिटेलिंग और कैरेक्टर डेवलपमेंट है, जो आपको एक दर्शक के तौर पर कैरेक्टर से जुड़ने और उनको समझने का मौका देती है। इस बार कहानी को DC यूनिवर्स की ओरिजिनल कैरेक्टर और स्टोरी से लिया गया है। हमें पिछली बार बताया गया था कि स्टेपन वुल्फ ही मेन विलेन है, जो कि बिल्कुल ही गलत था। इसी वजह से हमें इस बार डार्क साइड की पहली झलक देखने को मिली और साथ में ये भी जानने को मिला कि कैसे डार्क साइड अपने पहले हमले में अमेजॉन, अटलांटियंस, ज्यूस, एरीज और गार्डियन फ्रॉम स्काई से हार गया था और उसको वापस जाना पड़ा था। इस बार हमें साथ में ये भी पता चलता है कि वो अर्थ पर अपनी बादशाहत क्यों कायम करना चाहता है। दूसरा, हमें विक्टर स्टोन के बारे में पता चलता है कि वो कैसे विक्टर स्टोन से Cyborg बने और साथ ही उनकी इमोशनल जर्नी को बहुत ही अच्छी तरह से जानने को मिलता है। थर्ड, हमें Flash के बारे में और उनकी टाइम को रिवर्स करने की ताकत का भी पता चलता है, जिसे उन्होंने फिल्म में दो बार दिखाया भी है। पहली बार जब Superman को मदर बॉक्स की हेल्प से जिंदा करते हैं और दूसरा जब Cyborg मदर बॉक्सेस को यूनाइट होने से रोक रहा होता है। Superman को वापस जिंदा करने वाला सीन पहले से ज़्यादा कन्विंसिंग और लॉजिकल है। साथ ही जब विक्टर स्टोन के फादर ने पहली बार मदर बॉक्स को यूज़ किया था तो डार्क साइड ने अर्थ पर अटैक क्यों नहीं किया था, ये भी हमें फिल्म में क्लियरली बताया गया है।
दोस्तों, ऐसे कई सारे सीक्वेंस हैं जो पहली वाली JusticeLeague में नहीं थे, पर इस बार सारे के सारे नए सीक्वेंस को लॉजिकली और, और पर्पज के साथ इंसर्ट किया गया है ताकि DC के एक्सटेंडेड यूनिवर्स को एक शेप मिल सके और आगे की JusticeLeague के सीक्वल्स के साथ साथ DC के बाकी पावरफुल कैरेक्टर्स पर फिल्म बनाने का मौका मिल सके। जैक स्नाइडर ने जिस तरह से फिल्म को रिक्रिएट किया है वो काबिल तारीफ है। जैक के विजन को इस फिल्म में साफ साफ देखा जा सकता है, फिर चाहे वो एक्शन सीक्वेंस हो या फिर इमोशनल सीक्वेंस, उन्होंने दोनों के बीच बैलेंस बनाकर रखा है। Slow motion action sequence Zack की ताकत है और इस बार भी उन्होंने स्लो मोशन का भी जमकर इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से फिल्म में एक खास किस्म का रोमांच और मजा आता है। और फिर दुनिया के सबसे पॉपुलर सुपर हीरोज तो हैं ही। फिल्म की कहानी सेम होने के बावजूद भी हर एक सीन अपने आप में डिफरेंट है और पहले से ज़्यादा कन्विंसिंग है। जैक स्नाइडर ने फिल्म में बहुत सारे क्लिफ हैंगर्स दिए हैं, जिसकी वजह से DC के एक्सटेंडेड यूनिवर्स के कई सारी फिल्में हमें देखने मिल सकती हैं। अगर आपको क्लिफ हैंगर्स के बारे में डिटेल में जानना हो तो कमेंट कर मुझे बताएं और वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेट करें और साथ में चैनल को आगे बढ़ाने में भी मेरी हेल्प करें। ओवरऑल जैक स्नाइडर की JusticeLeague सिनेमा लवर्स के लिए एक शानदार विजुअल ट्रीट है जो आरंभ से लेकर अंत तक आपको हिलने नहीं देगा। और अगर आप DC के फैंस हैं तो तो आपकी चांदी है। जैक स्नाइडर के JusticeLeague को मिस करना उनके इस हार्डवर्क और शानदार विजन के साथ इनजस्टिस करना होगा। हाँ, एक रिक्वेस्ट, फिल्म को आप हंगामा प्ले, बुक माई शो या फिर आप एप्पल टीवी पर ही देखें ताकि फिल्म के कलेक्शन अच्छे हों और JusticeLeague के और भी सीक्वल्स हमें देखने मिलें। दोस्तों, मैं इस वाली JusticeLeague को देता हूं 5 में से 4 स्टार। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।